Hello जी, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आपका स्वागत है मेरे चैनल 222 Tarot Hindi Urdu पे। और आज मैं रीडिंग करूंगी pickacard Whoiscomingnext in your life. आपकी लाइफ में कौन आ रहा है, एक्स या नेक्स्ट, कौन आपकी लाइफ में वापस आना चाहता है या कौन है जो बिल्कुल टोटली न्यू है आपकी लाइफ में आ रहा है। और आपको जानना है कि हु इज़ कमिंग नेक्स्ट। चाहे आप सिंगल हैं, चाहे आप किसी सिचुएशनशिप में हैं, आपको किसी का इंतज़ार है, आप किसी का वेट कर रहे हो, तो ये रीडिंग उन सब लोगों के लिए है जो देख सकते हैं, जो सिंगल हैं। आपको जानना है कि आपकी लाइफ में कौन आ रहा है नेक्स्ट। और जो लोग ऑलरेडी किसी सिचुएशनशिप में हैं, किसी का वेट कर रहे हैं, तो ये रीडिंग भी आपको बताएगी कि कौन आपकी लाइफ में आ रहा है नेक्स्ट। ठीक है, this is a timeless reading. आप जब भी इस रीडिंग को देखेंगे ये आपके साथ रेजोनेट करेगी। Okay, so keep an open mind. This is a general reading. जैसे मैं हमेशा कहती हूँ कि ये GENERAL READINGS हैं, अगर आपके साथ रेजोनेट करे please like, share and subscribe this channel, hit the notification bell, ताकि जब भी इस चैनल पे रीडिंग अपलोड हो आप उसी वक्त देखें, कोई रीडिंग मिस ना कर सकें इस चैनल पे। और अगर आपके साथ रेजोनेट नहीं करती, it's okay, it's a general reading, let it fly. इसका मतलब ये मैसेज आपके लिए नहीं था। सो, आपके सामने दो पाइल्स हैं, ठीक है, आप चूज़ कर लीजिए। I will do live shuffling, live oracles card, और मैं आपको उनके इनिशियल्स भी बताऊंगी तो आपको ऑटोमेटिकली पता चल जाएगा कि वो कौन है, ठीक है। और उनके, आ, उनकी सारी करैक्टरिस्टिक आपको बताऊंगी तो आपको समझ आ जाएगी कि अगर आप ऑलरेडी इनको जानते हो या ये टोटली आपकी लाइफ में नया इंसान आने वाला है। So keep an open mind, anything possible, next और ex. Okay, so 1 and 2 choose कर लीजिए। मैं मिलूंगी आपसे आपकी रीडिंग पे। तो स्टार्ट करते हैं आज की रीडिंग। हेलो गाइस, जिन्होंने ये लव वाला कार्ड चूज़ किया है, ये वाला कार्ड चूज़ किया है, लेट्स सी कि आपकी लाइफ में नेक्स्ट कौन आने वाला है। ठीक है, एक्स होंगे या नेक्स्ट होंगे। Let's see from tarot card से पहले देखेंगे। सो प्लीज़ स्पिरिट गाइड कीजिएगा जिन्होंने भी, um, पाइल नंबर 1 चूज़ किया है, लवर, लव कार्ड, आपकी लाइफ में कौन आने वाला है, कौन है वो इंसान जो आपकी लाइफ में आ रहा है नेक्स्ट। एक्स होगा या आपका नेक्स्ट पार्टनर होगा, क्या आप उनको जानते हो ऑलरेडी और किस तरह मिलोगे उनसे, सारी डिटेल और उनके इनिशियल्स भी मैं आपको फिर एंड पे बताऊंगी। Let's see, we have knight of cups, king of wands, wow, and we have page of swords, and then we have a three of pentacles. मज़ीद देख लेते हैं। We have the devil, oh my god. So आप जिनके साथ डील कर रहे होंगे उनका सन साइन या मून साइन या उनका असेंडेंट जो होगा वो कैप्रिकॉन, टॉरस, विर्गो हो सकता है। और यहाँ पे एयर साइन भी है, यहाँ पे फायर साइन भी है, या आप शायद कपल जो हैं वो एयर साइन या फायर साइन का होंगे, या एयर और अर्थ होंगे, या फायर और अर्थ, इस तरह का कम्बिनेशन होगा। और, अ, क्योंकि यहाँ पे मुझे एयर साइन नज़र आ रहा है, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, और फिर मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है, अ, टॉरस, विर्गो, कैप्रिकॉन, स्पेशली उनका सन मून या राइजिंग में कैप्रिकॉन होगा।
ठीक है। और फिर हमारे पास है water sign, Pisces, Cancer, Scorpio, और सारे साइन यहाँ पे मौजूद हैं, लेकिन मैं आपको प्रोमिनेंट बता रही हूँ। जिन लोगों ने पाइल नंबर वन चूज़ किया है, आपके पास चॉइस है, क्योंकि मुझे यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग नज़र आ रहे हैं, ठीक है, जो आपकी तरफ आ रहे हैं, नेक्स्ट आपकी लाइफ में एंटर हो रहे हैं। और बॉटम ऑफ द डेक हमारे पास है टेन ऑफ कप्स। सो आपको डेफिनेटली खुशी मिलने वाली है लव में, आप एक्सट्रीमली खुश हो जाओगे जब ये इंसान आपकी लाइफ में आएगा। सो, या तो ये इंसान आपका ऑलरेडी um, आपका हस्बैंड या आपकी वाइफ है, आप उनके साथ सेपरेशन में हो तो आपको उनका वेट है, तो येस, तो आपकी ये like it's like a happy ending, happy family, तो ये वो वही इंसान है जो आपके पास वापस आएगा, ठीक है। तो हो सकता है आपका झगड़ा हो गया था या आपका किसी वजह से आप दोनों एक दूसरे से सेपरेट हो गए थे, या लोगों की इन्वॉल्वमेंट की वजह से, या आपके, आपके एक्स हस्बैंड या आपके एक्स वाइफ या करंट पार्टनर, आपके अपने करंट हस्बैंड या ये उन लोगों की बात कर रही हूँ जो शादीशुदा लोग हैं और सेपरेशन में हैं, या जिनका आपको, जिनके साथ आपकी मंगनी हुई थी, कुछ लोगों की हो सकता है जिसकी वजह से आपका लव आपके दरमियान में था, ये वो कनेक्शन है जिसमें आप दोनों का लव इन्वॉल्व है, ठीक है। आप स्टिल उनसे प्यार करते हो या आप उनसे प्यार करोगे, ये जो इंसान आपकी लाइफ में आएगा ये आपको खुशियाँ देगा, इमोशनल खुशियाँ, एक सुकून देगा, आपको ये लव देगा जो आपको चाहिए। सो आप उसी इंसान को चूज़ करोगे जो आपको लव देगा और आपको खुशी देगा, जो आपको खुश कर देगा, दिल से ये खुश कर देगा। और ये ऑफ़र आएगी जिस जो शायद आप उस इंसान का वेट कर रहे हो, ये वो इंसान होगा जो आपको, जिसका वेट है आपको, आप चाहते हो कि वो आपको प्रपोज़ करे, आपके घर फैमिली का रिश्ता लेके आए, और वो डेफिनेटली इंसान आपके घर जाएगा और रिश्ता की बात करेगा और आप दोनों की फैमिली एक दूसरे को मिलेंगी। तो ये वो इंसान है, आ, या हो सकता है आप दोनों के दरमियान में फैमिलीज़ नहीं मान रही थी, अब फाइनली ये इंसान अपनी फैमिली को लेके आपके पास आएगा और आपका ये जो रिश्ता है वो और मजबूत बनेगा, ठीक है। सो ये वो इंसान है जो आपके घर प्रपोज़ल भेजेगा, knight of cups to ten of cups. या तो आप टोटली सिंगल हो और आपके घर में प्रपोज़ल आने वाले हैं आपके, मतलब आप ज़रूरी नहीं है कि डेट करते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप किसी को मिले हो, ठीक है। सी, आ, तो आपकी लाइफ में दो या तीन लोग होंगे जिनका रिश्ता आएगा और आप उसी इंसान को चूज़ करोगे या आप, जो आपको भी पसंद होगा और आपकी फैमिली को भी। जो आपके रिश्ते में रुकावट है वो ख़त्म हो जाएगी अगर आप टोटली सिंगल हो और आपकी लाइफ में कोई नहीं है। लेकिन ये मैं उन लोगों की बात कर रही हूँ जो सेपरेशन में है और जिससे जो इंसान आपके दिल को खुश करता है और आपको उसका वेट है, ठीक है। नाइट ऑफ कप्स, ये वही इंसान प्रपोजल लेके आएगा क्योंकि ब्लॉकेज थे प्रपोजल में या ब्लॉकेज थे आप दोनों के दरमियान में, कोई कुछ भी डिफरेंस हो सकता है जिसकी वजह से आप दोनों अलहदा हो गए। With the king of wands and eight of pentacles. So हो सकता है आप इस इंसान को, अगर ये न्यू लव है तो आप इस इंसान को वर्क वाली जगह पे मिलोगे जहाँ पे आप दोनों ही वर्क करोगे, या डेली रूटीन आपकी जहाँ पे भी है, आप जहाँ पे भी जाते हो, एक्टिविटी करते हो, अपना टाइम स्पेंड करते हो, आप उस इंसान को वहाँ पे मिलोगे, इस न्यू लव को।
और अब page of swords and king of swords, ये आपका एक्स पार्टनर है जिसके, जिसके साथ आप सेपरेशन में हो या जिसके साथ आपका ब्रेकअप हुआ या आप दोनों इस वक्त एक दूसरे से बात नहीं करें। ये इंसान आपको स्टॉक कर रहा है, स्पाई कर रहा है या आप पे नज़र रखे हुए है या आपके बारे में इंफॉर्मेशन निकाल रहा है अपने फ्रेंड से या आपके फ्रेंड से जानने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि ये इंसान बहुत टेंशन में है, इसको समझ नहीं आ रही कि वो आपकी तरफ अप्रोच कैसे करे अगर आपने एक दूसरे को ब्लॉक कर दिया है। ये डेफिनेटली एक्स एनर्जी है या एक्स हस्बैंड, एक्स वाइफ या वो इंसान जिसके साथ आप सेपरेशन में हो, बिल्कुल भी कांटेक्ट नहीं है और ये इंसान बहुत परेशान है। इस इंसान को ये लग रहा है कि आप लाइफ में मूव ऑन कर जाओगे और किसी और को चूज़ कर लोगे, लेकिन ये इंसान नहीं चाहता। विद द नाइन ऑफ सोर्ड्स इनको बहुत टेंशन है, ये नहीं चाहता इंसान कि आप उनसे मूव ऑन करो, वो चाहते हैं कि आप उनको चूज़ करो, ठीक है। हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोग इसका वेट कर रहे हैं और ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ आएगा। एस ऑफ सोर्ड्स आपको बात करेगा, आपसे सच बोलेगा और आपको सच सच बताएगा कि या डिसेप्शन थी तो ये इंसान फिर अपनी डिसेप्शन को तोड़ेगा और ख़त्म करेगा अपनी चुप्पी को और आपसे फाइनली जो है वो साइलेंट, जो वो चुप था वो डेफिनेटली उसको उस अपने उस साइलेंस को ब्रेक करेगा और आपसे बोलेगा कि उन्हें क्या चाहिए, ओके। लेकिन ज़्यादातर लोगों के लिए यहाँ पे न्यू लव के चांसेस भी हैं कि आप मिल सकते हो। तो आपको डिसीजन, इस पाइल को जिन्होंने चूज़ किया है आपके पास डिसीजन है, दो लोगों में आपको चूज़ करना है, दो लड़के दो लड़कियाँ या कोई ऐसा आपकी लाइफ में है जिसको आपको चूज़ करना है। तो आपको डेफिनेटली एक इंसान को छोड़ना पड़ेगा या एक इंसान को चूज़ करना पड़ेगा। और जिनकी प्रपोज़ल की मैं बात कर रही हूँ ये उन लोगों का प्रपोज़ल है जिनका आपके पास दो प्रपोज़ल आने वाले हैं और आपको डिसाइड करना है कि आपको किसको चूज़ करना है। लेकिन आप वही चूज़ करोगे जो आपको, आम, एक घर देगा, खुशी देगा और हो सकता है उस इंसान की एक अच्छी जॉब भी हो, इंडिपेंडेंट हो, लड़की या लड़का, जिसके लिए भी आप देख रहे हो। वाओ, क्या बोला था मैंने, वेडिंग। गाइज आप लोगों की लाइफ में जो नेक्स्ट पार्टनर आने वाला है आप उससे शादी करने वाले हो या आपकी लाइफ में प्रपोजल आने वाला है। Mostly of you, you will get married. और आपका ये प्रपोजल मुझे समर में नज़र आ रहा है, स्पेशली मई जून जुलाई में। ये तीन मंथ आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, अगस्त में भी कुछ लोगों के लिए, क्योंकि this is the eight months, ठीक है। सो समर में मुझे लग रहा है कि आपकी शादी की बात होने वाली है या आप शादी करके जाने वाले हो या ये प्रपोजल आने ही वाला है। बी रेडी। या काफ़ी सारे लोग आप सेपरेटेड हो इनके साथ और आपकी यूनियन होने वाली है। Then we have release your ex reverse. So आप में से हो सकता है आपका एक्स वापस आए जिसके साथ आप सेपरेशन में हो, या, या आपके, अ, पार्टनर भी हो सकते हैं जिनसे आपकी शादी हुई थी। स्टे ऑप्टिमिस्टिक, आपको सिर्फ पॉजिटिव रहने की ज़रूरत है, ठीक है। जो आप प्रे कर रहे हो वही चीज़ें आपको मिलेगी। या काफ़ी सारे लोगों के लिए ये रिकन्सिलिएशन होगी उसके साथ, अ, जिससे आपको लव है या आप आपके अपने हस्बैंड या वाइफ हैं लेकिन आप सेपरेटेड हो गए थे, लेकिन अब आप मिलोगे, दोबारा यूनियन होगी। सो बी पॉजिटिव, आपकी डेफिनेटली दुआएं कबूल होंगी। जो भी आप प्रे कर रहे हो, जो भी आप आशा कर रहे हो, जो भी आप वेट कर रहे हो, मैनिफेस्ट कर रहे हो, हनीमून। सो या काफ़ी सारे लोगों के लिए जो आपका नेक्स्ट पार्टनर आपकी लाइफ में एंटर होने वाला है ये वो इंसान है जिसके साथ आपकी शादी होगी and you are going on to honeymoon.
या तो डिसीजन आपको लेना है। मेरे, मुझे लग रहा है कि आपके पास चॉइस है। एक्स की कमी यहाँ पे डेफिनेटली मुझे काफ़ी सारे लोगों के लिए, मोस्ट ऑफ यू, आपको सिर्फ वही चीज़ रेजोनेट करनी है जो आपके साथ रेजोनेट करे आपकी लाइफ में, जिस चीज़ के लिए आप प्रे कर रहे हो, जो चीज़ आपको नज़र आएगी करते हुए, वो पार्टनर आपकी तरफ एक्शन लेगा, उसी पे बिलीव करना है, ठीक है। ये नहीं कि मैडम आप कब से कह रही हैं कि आएगा एक्स लेकिन आ नहीं रहा, तो भाई जब वो एक्शन लेगा तो पॉसिबल है ना। तो आपके पार्टनर पे डिपेंड करता है, जो आपकी तरफ एक्शन लेगा, नाइट ऑफ कप्स, जो प्रपोज करेगा, जो बोलेगा, जो एक्सप्रेस करेगा, मैं उसकी बात कर रही हूँ, ठीक है। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको क्या करना है। Definitely heart to heart conversation, कोई आपसे बात करना चाहता है और वो सच बोलेगा आपसे, वो नहीं चाहते कि आप उनको छोड़ें, वो नहीं चाहते कि आप, वो चाहते हैं कि आप उनसे रिकनसाइल करो। तो काफ़ी सारे लोगों के लिए ये वो पार्टनर है। ओके, सो इस पाइल के लिए आपके पास, अगर आप टोटली सिंगल हो, आपकी लाइफ में, आपके घर में बहुत सारे रिश्ते आने वाले हैं and you are going to choose your life partner, आप शादी करने वाले हो, ठीक है, उन्हीं रिश्तों में से। Um, और अगर आपके पास लाइफ में दो ऑप्शंस हैं, दो लड़कों को चूज़ करना है, एक एक्स है, एक न्यू लव है, तब भी आपका डिसीजन है, जो जिसको भी आप चूज़ करोगे, जिसके साथ आपकी खुशी अटैच है, आप उसी को चूज़ करोगे। ओके, मुझे नज़र आ रहा है यहाँ पे। और काफ़ी सारे लोगों के लिए आपका एक्स वापस आ रहा है, वो इंसान जिसके साथ आपकी अटैचमेंट है, वो भी आपसे प्यार करते हैं और आप भी, आप दोनों ने एक दूसरे को अभी तक नहीं छोड़ा है, तो आप दोनों रिकनसाइल होगे, ठीक है, रिकन्सिलिएशन होगी, रीयूनियन। अगर दोनों तरफ से लव है तो वो डेफिनेटली आपकी तरफ आएंगे and they will meet your family, they will speak your the truth and tell you that they love you. So it's a new cycle, ठीक है। सो ये आपकी रीडिंग है। Like, share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। Hello group number two, pile number two, जिन्होंने ये वाला बैलेंस वाला कार्ड चूज़ किया, ये वाला कपल, ठीक है। लेट्स सी कि आपकी शादी, um, किससे होगी। Okay, who will you marry, who will you marry, या आपकी लाइफ में कौन आने वाला है। तो ओके, ओ माय गॉड, तो हमारा टॉपिक तो ये था कि कौन आपकी लाइफ में आ रहा है नेक्स्ट और एक्स या नेक्स्ट, तो मैंने कहा हु विल यू मैरी, तो इसका मतलब ये वो इंसान है जिससे आपकी शादी होने वाली है। Wow wow, spirit has a message for you, very strong message. ये वो इंसान है जो आपका लाइफ पार्टनर होगा, आपका डिवाइन काउंटर पार्ट होगा, जिसके साथ आपकी शादी होने वाली है। ये वो इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है। Congratulation. So let's see who is coming next in your life. So we have Magician and we have Eight of Pentacles. Wow. King of Cups, Moon, Moon. Okay, strong water sign है यहाँ पे तो। Five of Cups, Okay, eight of swords, two of wands. या आप में से काफ़ी सारे लोग सिंगल हो जो इस वक्त वीडियो को देख रहे हो, तो आप लोग, आपके माइंड में कोई नहीं है, ठीक है। काफ़ी सारे लोग जो मोस्टली जिन्होंने ये पाइल चूज़ किया है, आपके माइंड में कोई नहीं है, क्योंकि आप सिंगल हो और आप मैनिफेस्ट कर रहे हो, प्रे कर रहे हो, आपने वेट कर रहे हो इस फ्यूचर स्पाउस का, क्योंकि आपको नहीं पता ये कौन है विद द मून कार्ड। अभी आपको कोई क्लैरिटी नहीं है, कोई पता नहीं है, आप इनको मिले नहीं हो तो आपको नहीं आइडिया कि ये कौन है। With the seven of pentacles आप वेट कर रहे हो। आप में से काफ़ी सारे लोगों की एज भी ज़्यादा होगी, थर्टी प्लस या फोर्टी, विद इन फोर्टी और मिड फोर्टी या मिड थर्टी, इस तरह की आपकी एज होगी। सो आप लोग काफ़ी अरसे से वेट कर रहे हो कि where is my future spouse. Okay, या हर्मिट, आप में से काफ़ी सारे लोग सिंगल हो, आप, आप मैच्योर हो, एडल्ट पीपल हो, आप लोग बिल्कुल भी मुझे नहीं लग रहा टीनेजर्स हो। अगर आप टीनेजर्स भी हो तो आपकी जो सोल है वो काफ़ी ओल्ड सोल है, काफ़ी मैच्योर हो आप, और आपको अपने सोल पार्टनर का वेट है, डिवाइन काउंटर पार्ट का, सोलमेट का, या जिनके साथ आपकी शादी होनी है, because you are single, totally single hermit, आपकी लाइफ में कोई नहीं है। अगर कोई है भी सही आपके माइंड में, आपको वेट है उस इंसान का विद द टू ऑफ वांड्स, लेकिन आप डेट नहीं कर रहे उस इंसान को, आप उनके साथ सेपरेशन में हो, आपका कोई कॉन्टैक्ट नहीं है उस इंसान के साथ बिल्कुल भी। आपको नहीं पता कि उस इंसान की, आ, वो आपको लाइक भी करता है या नहीं, वो आपसे लव भी करता है या नहीं। आपको बैलेंस चाहिए, आप उनसे डेट करना चाहते हो, आप रिलेशनशिप को आगे लेके जाना चाहते हो, लेकिन आपको नहीं पता कि वो इंसान भी आपको इक्वली लव करता है या नहीं करता। तो ये वो इंसान हो, ये उन लोगों के लिए रीडिंग है, ठीक है। या यहाँ है king and queen of cups, मैंने इसलिए आपको दिखाया क्योंकि ये कपल है, and this is the same, um, suitors, king of cups and queen of cups from cups. So आप दोनों वाटर साइन हो गए, पाइसिस, कैंसर, स्कॉर्पियो, या आप दोनों जैसे फायर साइन हो गए, दोनों अर्थ साइन हो गए, दोनों एयर साइन हो गए। So something is, I feel like आप दोनों का मून साइन बहुत सेम होगा, जैसे वो कैंसर मून, आप स्कॉर्पियो मून, वो कैंसर मून, आप पाइसिस मून, इस तरह आपका जो मून होगा वो कंजंक्ट करेंगे, मून कंजंक्ट करेंगे, सेम सूट्स सेम उसमें से होगा। लेकिन अगर नहीं भी होगा ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपकी किसी तरह से मून आपके कंजंक्ट करेंगे तो this is your soul partner, intuitive partner. So with the moon card आपको इंट्यूटिवली पता चल जाएगा कि ये कौन है। आपके इंट्यूशंस आपको बताएंगे कि ये कौन है, या शायद ऑलरेडी आपको पता है लेकिन क्लैरिटी नहीं है, ट्रूथ नहीं है, कम्युनिकेशन नहीं है इस इंसान के साथ। और दूसरा ये है कि आप इस इंसान को आपके लाइफ में अगर कोई नहीं है और मैं किसी का वेट नहीं कर रहे हो आप, तो आप इस इंसान को पहले ख्वाब में देखोगे with the moon card. You will see this person in your dreams. ज़रूरी नहीं है कि ये इंसान टोटली आपके सामने आके खड़ा हो जाएगा कि मैं हूँ योर फ्यूचर स्पाउस या मैं हूँ आपका पार्टनर जो आपके साथ आऊँगा। No, with the moon card आप आहिस्ता आहिस्ता आपको ख्वाबों से पता चलना चाहेगा कि ये इंसान आ रहा है। एक साइन आपको यूनिवर्स या गॉड देगा दिखाने के लिए, आप क्योंकि आप मैनिफेस्ट करोगे ना विद अ मैजिशियन, आप इस इंसान को मैनिफेस्ट करोगे, आप प्रे करोगे कि आपको किस तरह का पार्टनर चाहिए, तो आप जिस तरह का पार्टनर चाहते हो ये उसी तरह का ही पार्टनर होगा। और आप इसको ड्रीम्स में पहले देखोगे कि this person is coming, this person is coming, ठीक है। Um, और अगर आप किसी का वेट कर रहे हो, मुझे लग रहा है कि आप ऑलरेडी इस इंसान को जानते हो कि ये इंसान आपके दिमाग में है, आप इसका वेट कर रहे हो, लेकिन आप दोनों के दरमियान में कम्युनिकेशन नहीं है, कोई बात नहीं हो रही, तो लेकिन आप चाहते हो कि ये इंसान इस, इस चुप्पी को ख़त्म करे, आपसे बोले, अपनी फीलिंग को एक्सप्रेस करे। आपके इंट्यूशंस आपको बता रहे हैं, आपके ड्रीम्स आपको ऑलरेडी बता रहे हैं, लेकिन रियलिटी में कुछ नहीं हो रहा क्योंकि आप एक दूसरे को डेट नहीं कर रहे या आप एक दूसरे को शायद कभी नहीं मिले, कभी एक दूसरे को जाना नहीं करीब से, लेकिन फीलिंग्स हैं, इंट्यूशंस हैं, वाइब्स हैं, आप फील करते हो। With the two of wands and eight of wands, हो सकता है आपके दरमियान में डिस्टेंस है कि आप दोनों एक दूसरे से बिल्कुल लॉन्ग डिस्टेंस पे हो या डिफरेंट स्टेट्स में या सिटी में या कंट्री में हो इस वक्त, तो आपको वेट है कि ये इंसान आपसे कब बात करेगा, आपको वेट है और ये इंसान बहुत जल्द आपसे बात करने वाला है क्योंकि मैं देख रही हूँ यहाँ पे एट एट एट, तो हो सकता है आप ट्रिपल एट देख रहे होगे, ट्रिपल एट देख रहे होगे और आपकी ये जो स्टक एनर्जी है, जो आपकी लाइफ मूव फॉरवर्ड नहीं हो रही लव की तरफ, या आपकी लाइफ में कोई आ नहीं रहा, चेंज नहीं आ रहा आपकी लाइफ में, और आप सिंगल हो और आप इतने बोर हो चुके हो कि अब आपकी लाइफ में कोई है ही नहीं, तो आपको लगता है कि अब आपकी लाइफ में पार्टनर आ जाना चाहिए, अब आपकी लाइफ में कोई सोलमेट होना चाहिए, ट्रू लव होना चाहिए। आपको शायद इस इंसान का वेट करते करते भी आप थक चुके हो और आप अब सोच रहे हो कि अब आपको गिव अप कर देना चाहिए कि ये इंसान नहीं आएगा, लेकिन ट्रिपल एट यहाँ पे ये बता रहा है कि पॉजिटिवली अब चीज़ें मूव फॉरवर्ड होंगी, क्योंकि हो सकता है अब ये इंसान रेडी है, इसने माइंड बना लिया है अब आपसे बात करने के लिए, और ये इंसान भी आपको उसी तरह देखता है जिस तरह आप उनको देखते हो। सो फीलिंग्स आर म्यूचुअल, लेकिन उन्होंने शायद अभी बोला नहीं, या वो आपको किसी और तरीके से साइंस दे रहे हैं, छुपे छुपे सीक्रेटली आपको साइन दे रहे हैं या आपको बता रहे हैं कि दैट दे आर इंटरेस्टेड, ठीक है। बहुत जल्द आप इनसे, मुझे लग रहा है कि अगस्त तक आप इनके साथ ऑलरेडी होगे, आपकी यूनियन हो जाएगी और आप बात करना स्टार्ट कर दोगे। लेकिन हो सकता है, क्योंकि timeless reading है, जब भी आप इस वीडियो को देखोगे, after watching this video within eight weeks या एट डेज या एट मंथ्स या अगस्त में, स्पेशली अगस्त वाला मंथ, या उनकी बर्थडे होगी अगस्त में, समथिंग लाइक दैट, तो आप, आप डेफिनेटली, um, ये आपसे बात करेंगे, कम्युनिकेशन करेंगे। लेकिन कुछ लोगों के लिए नज़र आ रहा है कि वो आपको ट्रैवल करके देखेंगे भी सही, ठीक है, मतलब आपसे मिलेंगे, फर्स्ट टाइम आपकी मीटिंग होगी या सेकंड टाइम होगी या नेक्स्ट टाइम होगी, अगर आप ऑलरेडी जानते हो इनको, मिल चुके हो, बातें कर चुके हो, लेकिन अब आप वो डिसेप्टिव हैं, क्लियर नहीं है, फीलिंग्स का आपको पता नहीं है क्या फील करते हैं, ठीक है। सो डेफिनेटली फाइव ऑफ कप्स, काफ़ी सारे लोग आप अनरिक्वाइटेड लव में हो, आपको लगता है कि ये इंसान लव नहीं करता है आपसे, वो नहीं करेगा, आपको कुछ नहीं पता, कोई आइडिया नहीं है इस इंसान के बारे में, या आप लोग सिंगल हो टोटली और आपकी लाइफ में इतनी बोरियत है कि अब आप सोच रहे हो कि कोई, जब आप दूसरे कपल्स को देखते हो तो आपको भी फील होता है कि अब आपके लाइफ में कोई आना चाहिए। सो आपका वेट जो है वो ख़त्म होने वाला है, स्पेशली इन अक्टूबर, अगस्त एंड नवंबर।
ये इंसान स्कॉर्पियो हो सकता है, स्पेशली यहाँ पे Scorpio, Cancer, Virgo, Gemini, Sagittarius, Pisces, okay, fire sign, Sagittarius, Aries, Leo, कोई भी साइन हो सकता है, लेकिन ये वाले साइन मौजूद हैं। अर्थ साइन भी है यहाँ पे, ठीक है। विर्गो यहाँ पे बहुत प्रोमिनेंट है। तो आप इस, ये इंसान आपकी लाइफ में बहुत जल्द आने वाला है बस, ठीक है। अब आप थोड़ा सा वेट जितना आपने किया है, थोड़ा सा वेट, ये, ये, ये ख़त्म होने वाला है। डेथ का मतलब अब आप सिंगल से डबल होने वाले हो, मिंगल होने वाले हो, आपकी लाइफ में ये चेंज आने वाला है। डेथ इज़ अ ट्रांसफॉर्मेशन, लेकिन sometime it's talk about someone coming from the past. ये वो इंसान है जिसने आपको हर्ट किया, ये वो इंसान है जिसने आपको अकेला छोड़ दिया था, ये वो इंसान है जिसने आपको क्लैरिटी नहीं दी थी, ये वो इंसान है जिससे आपकी काफ़ी अरसे से बात नहीं हो रही, ठीक है। और ये आपको सोलमेट के तौर पे देखता है, तो आपकी यूनियन तो पक्का, आप हो सकता है इनको मैनिफेस्ट कर रहे हो और वो आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं। सो, इसलिए आपकी यूनियन पॉसिबल है। इट्स अ बैलेंस कार्ड, मतलब आप चीज़ें एक दूसरे के अंदर हील करोगे, सॉल्व करोगे, जो इशू है उसको सॉल्व करोगे, ओके। लेकिन ज़्यादातर ये आ, जो लोग टोटली सिंगल हैं, आपकी लाइफ में कोई नहीं है, तो आप डेफिनेटली इस इंसान से मिलने वाले हो with your divine counterpart, जिसके साथ आपकी शादी होगी, जिसके साथ आपका फ्यूचर है, क्योंकि आप सिंगल हो और आप वेट कर रहे हो इस इंसान का। Let's see Whoiscomingnext in your life. It is safe for to love. या ये आपके लिए सेफ प्लेस है, ये तो सेफ लव है, चाहे ये सोलमेट है या आपका फ्यूचर पार्टनर है या जिनसे आपकी शादी होने वाली है, इट्स सेफ। आप डेफिनेटली रेडी हो इस लव के लिए और वो भी रेडी हैं। This could be the one you already met the romantic partner. ये कुछ लोग ऑलरेडी इनको जानते हैं, लेकिन आप रोमांटिक वे से शायद नहीं जानते होगे इनको, या आपने कभी रोमांटिक साइकिल स्टार्ट नहीं किया, डेटिंग नहीं किया है इनको, लेकिन आपको आइडिया है। We have you deserve love, या ये वो लव है जो आप डिज़र्व करते हो, ये वो लव है जो आपको ऊपर से एक किस्म का गॉड की तरफ से गिफ्ट है, एंजल्स की तरफ से गिफ्ट है, क्योंकि आपने बहुत वेट किया, बहुत सब्र किया, आ, आपने शायद काफ़ी अरसा सिंगल रहे, काफ़ी अरसा आपने शायद शायद आपने जितने रिलेशनशिप्स पास्ट में किए थे उन्होंने आपको हर्ट ही किया है, लव नहीं दिया है। So this is your true love, unrequited love. या हो सकता है ये वो इंसान है जिसने आपको हर्ट किया, आपको बिल्कुल रिजेक्ट किया था, इग्नोर किया था, या आपने किया था, तो डेफिनेटली आपकी यूनियन उसी से होगी। या उन लोगों के लिए ये है कि अब आप इस पेनफुल रिलेशनशिप से निकलोगे या सिचुएशन से निकलोगे और आपकी लाइफ में टोटली न्यू लव आने वाला है। तो आपको सैड होने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी ने आपको धोखा दिया, किसी ने चीट किया, किसी ने झूठ बोला, किसी ने आपसे शादी के वादे किए लेकिन शादी कहीं और कर ली, तो आपकी लाइफ में ये वो पार्टनर है जो आपका अपना पार्टनर है। आप कह सकते हो this is my partner, this is my safe place, this is my new love. So ये वो इंसान है आपके लिए, ठीक है। लेकिन मुझे लग रहा है कि आप ऑलरेडी इनको जानते हो, ये पास वाला लवर हो सकता है अगर उनकी शादी नहीं हुई है किसी और से या मंगनी नहीं हुई है। सो देखिए, अगर वो सिंगल है तो वो इंसान ज़रूर वापस आएगा। आप उनके साथ सेपरेशन में हो, लेकिन प्लीज़ बी पॉजिटिव, क्योंकि ये इंसान ज़रूर आएगा आपके रिलेशनशिप को चांस देने, ठीक है। They want to date you, they want to be with you.
लेकिन आप दोनों के दरमियान में रिलीजियस फैक्टर हो सकते हैं जि, जिसकी वजह से आप अलहदा हो गए थे, ये कुछ और इशू था, ठीक है, जिसकी वजह से ये इंसान रेडी नहीं था, लेकिन अब शायद ये इंसान रेडी है, ठीक है। तो हार्ट टू हार्ट कन्वर्जेशन, ये वो इंसान है जो आपसे बात करेगा, he is ready, ही और she is ready now, ठीक है। और आप दोनों बैलेंस लाओगे रिलेशनशिप में। लेकिन अगर ये आपका एक्स नहीं है, ये न्यू लव है, क्योंकि ज़्यादातर न्यू लव भी हो सकता है, तो ये वो इंसान है जो आपकी लाइफ में आपको बैलेंस करने आ रहा है। This is like your missing piece, your future partner, spouse, जिनके साथ आपकी शादी होगी, जिनके साथ आप लॉन्ग टर्म पार्टनरशिप में रहोगे। You will date this person और you will marry this person. So change is coming, okay. So ये आपकी reading, like share and subscribe. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।